अगर आप 30 साल से पहले RETIRE करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए बना है। थ्रू एन excel sheet मैं आपको ये दिखाने की कोशिश करूंगा कि आप 30 साल से पहले <laughs> कैसे RETIRE हो सकते हैं। दोस्तों, ये एक बहुत ही फन वीडियो होने वाला है, इसमें हम बहुत सारा एक्सेल यूज करने वाले हैं। लेकिन एक सवाल है जो बहुत सारे लोग अक्सर पूछते हैं। इनफैक्ट मैं इंस्टाग्राम पे काफ़ी बार वो आस्क मी एनीथिंग करता हूँ और उसमें बहुत बार आता है, I want to retire before 30, I want to retire at 30, how do I retire at 30। तो ना चलिए इस चीज़ का आंसर दे देते हैं। अब ये आंसर शायद आपको अच्छा ना लगे क्योंकि आंसर तो बहुत ही क्लियर है। बहुत मुश्किल है कि आप 30 साल तक RETIRE हो सकते हैं, लेकिन अगर मैं एकदम डिस्पैशनेट होके बिना भावनाओं के साथ इसको एक नंबर्स के रूप में आंसर करने की कोशिश करूं तो क्या होगा इसका आंसर। इसको जानने से पहले और एक्सेल में घुसने से पहले ये जानना जरूरी है कि retirement या financial freedom का मतलब क्या होता है। And here is what it means. Financial freedom या retirement के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है invest करना। लेकिन invest करना है किसके लिए? Invest करना है एक ऐसे पॉइंट के लिए जहां जो भी आप invest करके सेव कर चुके हैं वो अमाउंट इतना है कि जब कभी भी साल में उसको और एक रिटर्न मिलता है, उस रिटर्न से आप अपना पूरा खर्चा पानी कवर कर सकते हैं। I'll say that once more. आपके पास इतनी जमा पूंजी हो चुकी है कि उस पे अब जो भी रिटर्न मिलता है आपको, उस रिटर्न से आप अपने पूरे खर्चे कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका महीने का खर्चा फर्ज करिए दस हजार रुपये है और आपके पास बैंक में दस लाख रुपए हैं, फर्ज करिए दस लाख रुपए पे अगर आप कुछ भी करके साल के दस परसेंट या बारह परसेंट कमा सकते हैं, तो आप एक साल में कितना कमाएंगे दस लाख रुपए पे? एक लाख से एक लाख बीस हजार रुपए, which means महीने का कितना हुआ? दस हजार रुपए, which is equal to your monthly expense. And that means अगर आपके महीने का खर्चा दस हजार रुपए है और आपके बैंक में दस लाख रुपए हैं जो कि आप बारह परसेंट पे ग्रो कर सकते हैं for the rest of your life, आपको टेक्निकली पैसे कमाने की कोई जरूरत नहीं है। ना ऑफ कोर्स ये बहुत ही सिंपलिस्टिक व्यू है क्योंकि इसमें inflation अकाउंटेड नहीं है। आगे जाके बहुत बड़ी-बड़ी ज़रूरतें अगर हो गई, गाड़ी लेना है, बंगला लेना है, शायद बच्चों की शादी, अपनी शादी, कुछ भी और, वो सारी चीज़ें अकाउंटेड नहीं है। तो इसको हम और डीपली एक excel sheet के थ्रू जानने की कोशिश करेंगे, बट डेफिनेशन चेंज नहीं होगी। डेफिनेशन है कि you have an amount that generates a yearly return which pays for all your needs and your wants. An amount that generates a return which on a yearly basis pays for your needs and your wants.
This my friend is retirement. Retirement का एज से कुछ लेना देना नहीं है, retirement का एंजॉयमेंट से कुछ लेना देना नहीं है। Retirement is कि आप एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच चुके हैं जहां आपको पैसे कमाने के लिए काम करने की जरूरत नहीं है। So you free to do whatever you want to do and that is the best form of freedom, right? मुझे आज पता है कि मैं जो भी कर रहा हूं, चाहे यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे कंटेंट बना रहा हूं या कोर्सेज बना रहा हूं या लोगों को कोच कर रहा हूं, मेंटोर कर रहा हूं, वो सब मैं इसलिए करता हूं क्योंकि मुझे इसमें जेन्युइनली मजा आता है। And whatever money it makes is more than enough for me to run for the rest of my life. तो मुझे अब फाइट मारकर इससे आगे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा जोन है जहां मैं बहुत सारे काम को ना बोल सकता हूं because I don't like doing it, बहुत सारे ब्रांड्स को ना बोल सकता हूं because I don't want to work with them, बहुत सारे लोगों को ना बोल सकता हूं क्योंकि मैं अपना वक्त अपने लिए और अपने परिवार के लिए रखना चाहता हूं। And those are choices I get to keep in life. So at the age of 41, while I am still working, I am technically retired. मैं बहुत खुश हूं क्योंकि मैं retirement एज पे पहुंच चुका हूं जहां वो एक एज नहीं है, एक माइंडसेट है। And that is where I would love for all of you to get to. That will happen once you have financial freedom. कैसे? excel sheet में घुसते हैं। सो ये मैंने एक शीट बनाई हुई है, ये कैसे बनाई है वो इतना जानना ज़-, ज़रूरी नहीं है, लेकिन इसके जो जो भी ढांचे हैं वो उसमें आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहला, आपकी करंट एज कितनी है? Let's assume कि आप 20 साल के हैं। ये बाय the way किसी भी साल के लिए हो सकता है, तो ऐसा मत सोचिए कि अरे मैं तो 28 का हूं तो अब मैं 30 तक कैसे retire करूंगा, या क्या मैं 2 साल में retire कर सकता हूं? नहीं होने वाला है। नंबर्स आपको बता देंगे, but you can add any number and that is absolutely fine. जो सारे numbers which are in green वो आपके वेरिएबल्स हैं जो आप ऐड कर सकते हैं। तो I will assume कि आप 20 साल के हैं और आप 30 साल तक retire करना चाहते हैं, which is your retirement age. आपके आज के monthly expenses कितने हैं? तो आप आज कितना खर्चा करते हैं towards your needs and your wants. ये इन्वेस्टमेंट का खर्चा इंक्लूडेड नहीं करता है। जो भी आपके खर्चे हैं, जो आपकी ज़रूरतें हैं, आपका रेंट हो गया, आपका पानी का बिल हो गया, बिजली का बिल हो गया, फ़ोन का बिल हो गया, खाने का बिल हो गया, वो सारी चीज़ें प्लस आपकी जो इच्छाएं हैं, इच्छाएं जो थोड़ी सीमित रूप में हैं। ये नहीं कि बंगला हो, गाड़ी हो, शान हो, शौकत हो, जो भी सीमित रूप में आपकी इच्छाएं हैं उनको पूरा करना है, क्योंकि ऑफ कोर्स योगी या साधु बाबा बन के नहीं जिंदगी जीनी है, कुछ ना कुछ तो चाहिए है, एक अच्छा फोन होना चाहिए, अच्छी चीजें होनी चाहिए, वो सब करिए। लेकिन ये नहीं कि प्राइवेट जेट कब आएगा क्योंकि 30 साल तक retire करना है और ankur warikoo को नेक्स्ट शीट बना के दी है तो उसके लिए तो उनको काम करनी पड़ेगी, मुझे नहीं काम करना पड़ेगा। I don't know why I sound like an American who is not an American. Okay, तो आपका महीने का खर्चा, एंड then जब आप retire करेंगे, which is in this case 30 साल, उस समय पे आपको क्या लगता है आपके महीने का खर्चा कितना होगा? Now this is one lakh fifty not when you are 30, this is one lakh fifty as per today's amount. 30 साल की उम्र में, मतलब 10 साल के बाद, ये 1.5 लाख रुपए जो होंगे बहुत ज्यादा होंगे क्योंकि inflation. लेकिन आज का जो आप चालीस हजार रुपए खर्च करते हैं, आपको क्या लगता है कि 10 साल के बाद आज के पैसे में आप कितने खर्च कर रहे होंगे? नेचुरली आपकी जरूरतें बढ़ चुकी होंगी, आपकी ख्वाहिशें भी बढ़ चुकी होंगी, शायद आपका एक परिवार भी होगा, तो खर्चा थोड़ा ज्यादा होगा। That is what you have to put in here. I will just calculate for you कि ईयरली इंक्रीज कितना है, but that is of course not something which is so important. ये इंपॉर्टेंट है कि आपका एक्सपेक्टेड इंक्रीज पोस्ट retirement कितना है, एंड that means कि जो भी आपका ये खर्चा है 1.5 लाख रुपए का, ये आपको क्या लगता है साल में कितने प्रतिशत या परसेंटेज से ग्रो करेगा। अगेन inflation को अकाउंट मत लीजिएगा क्योंकि inflation-adjusted अमाउंट है सारे। आपको ये बताना है कि अगर आज की डेट में मेरे 1.5 लाख रुपए खर्च होंगे जब मैं 30 इयर्स का होऊँगा, तो हर साल वो डेढ़ कितने परसेंट से ग्रो करेगा। मैंने 3% एज्यूम किया है क्योंकि इतनी तेजी से भी नहीं ग्रो करना चाहिए, वरना तो कोई फायदा नहीं है। Now starts your investing journey. तो जो आप चालीस हजार रुपये महीने में अभी खर्च करते हैं, उसके बियॉन्ड आपको invest भी करना है, क्योंकि तभी आप retire हो सकते हैं। एंड that means कि आपको उस इन्वेस्टमेंट को कहीं ना कहीं डालना होगा to generate a certain return. उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहला लमसम अमाउंट। क्या कोई ऐसा खर्चा है जो शायद आपके माँ बाप ने आपके लिए अलग से रखा हो या आपको मिल गया हो थ्रू व्हाटएवर, राखी, इंटर्नशिप, फ्रीलांसिंग, कुछ भी, whatever is it that you have got through जन्मदिन, दादा नानी सबने पैसे दे दिए हैं, वो आपने डाले हैं। Let's assume कि आपके पास 1 लाख रुपए हैं जो आपके माँ बाप ने और आपके रिश्तेदारों ने आपने खुद फाइट मार के इकट्ठे कर दिए हैं और वो 20 साल की उम्र में आप डाल देते हैं। इसके बाद आप एक मंथली एसआईपी भी करते हैं, सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, एक ऐसा जो कि बिल्कुल पूरी शिद्दत के साथ आप हर महीने invest करेंगे। कहाँ करना है वो मैं बताऊंगा, लेकिन आप invest करेंगे। That will be in this ten thousand rupees. And then अब ये दस हजार रुपये तो आप हर साल नहीं डालेंगे, हर महीने कुछ तो बढ़ना ही चाहिए क्योंकि आपकी तनख्वाह बढ़ेगी, नेचुरली आपके एक्सपेंसेस भी बढ़ रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको ये भी बढ़ाना पड़ेगा। तो आप बोलते हैं कि साल में मैं इसको 10% से बढ़ाऊंगा, which means पहले साल मैं हर महीने दस हजार रुपये डालूंगा, अगले साल से मैं इस 10 के ग्यारह हजार रुपये डालूंगा, which is an increase of ten percent, and ऐसे ही चलता रहेगा। फिर आता है the most important thing कि आप इस इन्वेस्टमेंट को जो कि 1 लाख रुपए है और दस हजार रुपये महीना है, कितने से ग्रो कर सकते हैं। अगर आप एफडी करते हैं, तो आपको मिलेगा पाँच से छह परसेंट। Inflation है छह परसेंट। तो अगर आप एफडी करके तीस साल की उम्र में retire करना चाहते हैं तो प्लीज यूट्यूब से स्विच ऑफ करके सिर्फ लॉटरी की टिकट खरीदिए, क्योंकि उसी से हो सकता है। बत्ती भी चली गई, इतना मतलब इतना अपशगुन है एफडी। जैसे ही मैंने एफडी का नाम लिया, बत्ती भी चली गई। जेन्युइनली प्लान नहीं है। आप देख रहे हैं कि लाइट जा चुकी है, अभी थोड़ी देर में लाइट आ जाएगी। इसको कट भी मत करना आदित्य, आदित्य मेरा यूट्यूब एडिटर है तो उसको पता है कि क्या करना होता है। एफडी के नाम से ही जो कुछ थोड़ी बहुत रोशनी जिंदगी में होती है वो भी चली जाती है। I love कि हम एफडी को कितना रोस्ट कर पा रहे हैं। ऑलमोस्ट दस पंद्रह सेकंड हो चुके हैं, बिजली नहीं आई है, आ गई, क्योंकि मैंने अब नाम लिया इक्विटी का। तो आप एफडी में नहीं डालेंगे, आप गोल्ड में भी, भी नहीं डालेंगे क्योंकि गोल्ड भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा आठ या दस परसेंट देगा। आप पीपीएफ या ईपीएफ भी नहीं करेंगे क्योंकि वो भी आपको उतना ही देगा और वो भी लॉक इन के साथ। आप इसको डालेंगे इक्विटी में, क्योंकि आपके पास एक दस साल का होराइजन है जो कि काफ़ी लंबा प्रोसेस है। तो आप उस दस साल के लिए अपना दिमाग लॉक करके भूल कर इसको एक इंडेक्स फंड में डालेंगे या स्मॉल केसेस में डालेंगे या कुछ कुछ सिलेक्ट स्टॉक्स जो आपको लगता है बहुत अच्छे हैं उसमें डालेंगे। ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे क्योंकि फ्रैंकली पंद्रह परसेंट एक दस साल के पीरियड में इक्विटी या स्टॉक मार्केट में कमाना बहुत ही आसान है। हाँ, हर साल आप पंद्रह परसेंट नहीं कमाएंगे, कुछ साल सात परसेंट होगा, कुछ साल माइनस फाइव होगा, कुछ साल पच्चीस होगा, कुछ साल बारह ही होगा, लेकिन over a ten year period अगर आप उसको नॉर्मलाइज करने की कोशिश करेंगे तो आपको पंद्रह परसेंट के करीब रिटर्न मिल चुका होगा। That is what I am assuming. Of course you can change that number. Inflation को हम छह परसेंट मान के चलेंगे क्योंकि मोटा मोटा यही लगता है होने वाला है। अब आते हैं कैलकुलेशंस पे। तो अगर आपने ये सब किया, मतलब बीस साल की उम्र में आपने अगले दस सालों तक, which is तीस साल तक, एक लाख रुपए लमसम डाला, मतलब शुरुआत में डाल दिया, उसके बाद कभी नहीं डाला, और फिर हर महीने दस हजार रुपए पूरी शिद्दत के साथ डाला, तो at the age of thirty जो आपकी retirement एज है, आपके पास बैंक में होंगे eighty eight lakh rupees, which inflation adjusted will be equal to sixty nine lakh rupees as of today. तो तीस साल में आपके पास अट्ठासी लाख होंगे, लेकिन उसका Inflation अमाउंट जो होगा वो 69 लाख ही होगा, क्योंकि Inflation पैसे को रिड्यूस करता है इन इट्स वैल्यू। अब ये जो सत्तर लाख रुपए हैं, 69 70 लाख रुपए जितने भी हैं, ये आपको आप जिंदगी भर के लिए आगे ले जाएंगे, विच मीन्स जो भी आपको at the age of your retirement 30 साल की उम्र में 1.5 लाख रुपए महीना चाहिए, वो इस 70 लाख रुपए से जनरेट होगा। कैसे जनरेट होगा? जैसे आपने अभी तक अपना पैसा इन्वेस्ट किया है और उस पर 15% रिटर्न कमाया है, वैसे ही आपको ये पैसा इन्वेस्ट करके रखना होगा। एंड जो भी अब रिटर्न मिलेगा, द डिफरेंस विल बी कि आप उस रिटर्न को री इन्वेस्ट ना करके साल के एंड में या महीने के एंड में या जब भी आपको पैसे की जरूरत होगी, आप उतना ही बेचेंगे जितना आपको चाहिए एंड बाकी का continue to invest, continue to invest. How will it work? Let's do the math. तो आपको इस 70 लाख रुपए से 1.5 लाख रुपए महीना कमाना है, which means on a monthly basis आपको 2.2% कमाना है, which on a yearly basis means 26%. आप 26% रिटर्न कमाना consistently for the rest of your life is impossible. वो नहीं हो सकता, which simply tells you the sad answer कि आप इस मैथ से कम से कम 20 साल की उम्र में शुरू भी अगर कर जाएं तो 30 साल तक retire नहीं कर सकते। That is the reality. कहीं भी अगर आपको at the end of the year, sorry, at the end of this investing cycle 15% से ज्यादा कंसिस्टेंटली अगर कमाना पड़े, that means it will be extremely hard to do that. तीन रीजन क्यों? नंबर वन, कोई भी ऐसा एसेट नहीं है जिसने इतने लंबे पीरियड के लिए, आप 30 साल पे retire रहेंगे, 70, 75, 80 साल तक तो जिंदा रहेंगी, 50 साल तक 15% रिटर्न जनरेट किया हो, कोई भी ऐसा एसेट नहीं है which has done that over such a long period of time except for equities, जो कि 15 से 20% तक ही होवर करता है। Number two, all of those assets जो इतना हाई रिटर्न जनरेट करते भी हैं वो वॉलेटाइल होते हैं, विच मीन्स वो ऊपर जाते हैं, नीचे जाते हैं, ऊपर जाते हैं, नीचे जाते हैं। क्योंकि आप, आपकी पूरी जिंदगी इस रिटर्न पे निर्भर करती है, इसमें आप प्रेडिक्टेबिलिटी चाहते हैं। You can't have it go up and down significantly, क्योंकि पता चला कि किसी दिन मार्केट 20% डाउन हो गई तो आपको जो 15% रिटर्न चाहिए था या 26% रिटर्न चाहिए था इस केस में, वो तो आया नहीं, बल्कि 20% आपका पैसा कम ही हो गया। तो क्या आप उस साल जिएंगे नहीं? नहीं, right? Because these are your needs and your wants, it can't happen like that. तो जितना ज्यादा रिटर्न आप एक्सपेक्ट करेंगे उतनी ही ज्यादा वॉलेटिलिटी आएगी, विच मीन्स कम से कम रिटर्न, कम से कम रिटर्न, रिटर्न नहीं, रिटर्न आपको फोकस करना होगा। That is the way that it will work. So let me show you how through a simple tweak you can get there. आप बोलते हैं यार तीस साल तक RETIRE जो करना है उसको थोड़ा सा रियलिस्टिक बनाते हैं। Let's make it thirty five years. Now suddenly अगर आप 20 साल की शुरुआत पे 35 साल के RETIREMENT के लिए प्लान करना शुरू करेंगे and you will have exactly the same numbers, कुछ नहीं बदला है, then you will have three crore sixty four lakh rupees in your account at the age of 35, जो कि inflation-adjusted 2 करोड़ 63 रुपीस होंगे। अब इससे अगर आपको सिर्फ डेढ़ लाख रुपए कमाना है, अब इस डेढ़ को भी ज्यादा कर देते हैं तो हम बोलते हैं यार 35 साल की उम्र में मेरे को डेढ़ नहीं दो लाख रुपए चाहिए होंगे। परफेक्ट। आपको अब कितना रिटर्न चाहिए? सिर्फ 9% साल का, सिर्फ 9%। Can you imagine now the big difference? 26% से अब सिर्फ 9%, even with a higher expense per month of 2 lakh रुपए, only because you planned for longer. अब यही है, आप फर्ज करिए अभी 25 साल के हैं एंड आप 40 साल पे RETIRE करना चाहते हैं, exactly the same math my friend, exactly the same math. Can you imagine how easy it actually is to plan for something like this? लेकिन हम तब भी नहीं कर पाते क्योंकि हम ये पूरी discipline फैशन में invest नहीं करते हैं। Let's look at the yearly view. तो ये हमारा ईयरली व्यू है and let me just actually go back to 20 and 35. Okay, yearly view देखते हैं। This is the yearly view. मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो ये हमारा एज है, ये हमारे monthly expenses हैं जो हमने बताए हैं 2 लाख रुपए, तो हमने 2 लाख रुपए कर दिए हैं। हमारा स्टार्टिंग कॉर्पस मतलब कितना पैसा inflation-adjusted जो हमारे पास पड़ा हुआ है at the age of retirement. हमने कितने रिटर्न जनरेट करे क्योंकि हमें उतना ही पैसा चाहिए जितना हमें चाहिए, मतलब जितना हमारा खर्च है। हमारे expenses कितने हैं, हम उतना ही रिटर्न जनरेट करेंगे जितने हमारे expenses होंगे, और अगर कोई एडिशनल विड्रॉल होता है या नहीं। If you look at this math you will see कि किसी पॉइंट पर, क्योंकि आपके expenses हर साल बढ़ रहे हैं, किसी पॉइंट पे ये नंबर नेगेटिव हो जाता है, which is the corpus left, which is at the age of 84। मतलब अगर आप इस प्लान से चलेंगे तो आप 84 इयर्स की एज में आउट ऑफ पैसे होंगे। Everything will be there and you would have gone and not had any, um, any amount left for you to bear. तो अब इसको अगर हमें चेंज करना हो and we want that flexibility, क्योंकि जिंदगी में तो बहुत सारी और चीजें हो सकती हैं। Let's say हमें चाहिए कि हम एंड 35 इयर्स में है, 35 इयर्स की एज में या 40 इयर्स की एज में हमें चालीस लाख रुपए चाहिए फॉर our kids education, ठीक है, फर्ज करते हैं। एंड then forty fifty years में हमें लेट्स से कुछ और भी चाहिए, पचास लाख रुपए और चाहिए, ठीक है। आई एम नॉट अज्यूमिंग कि किस लिए चाहिए, क्या होगा। Then now you will see, अरे वाह, अरे वाह नहीं, सॉरी, ओ शिट, <laughs> ये तो अब 57 इयर्स में ही खत्म हो गया। दैट मीन्स इतने पैसे से, इतनी इन्वेस्टमेंट से आप ये नहीं कर सकते। So you will have to now increase that amount. तो यू कैन से कि मैं इस एक लाख को एक्चुअली दो लाख रुपए, एक्चुअली ये मुश्किल होता है, मैं इस दस परसेंट को पंद्रह परसेंट, मतलब हर साल अब मैं पंद्रह परसेंट से इसको ग्रो करूंगा, नॉट टेन परसेंट। मतलब पहले साल दस हजार रुपये हर महीना, अगले साल साढ़े ग्यारह हजार रुपये महीना। You now have extended it to seventy years, which is awesome. अगर आप वापस जाके इसको पंद्रह हजार कर देते हैं, then you will see suddenly you have extended it to 89 years. This is how the entire magic is taking place. आप बेसिकली नंबर्स के साथ खेलकर अपनी पूरी जिंदगी प्लान कर सकते हैं, even if you have such high withdrawals which is 40 lakhs या 50 lakhs at that point, you can still have enough and more money come through. This is how it simply works. हर एक चीज comes down to आपके फाइनेंशियल गोल्स, आपकी जिंदगी में कौन से पॉइंट पर आपको कितना अमाउंट एक्सपेक्टेड चाहिए अपने लिए, and it comes with the discipline of investing money every single month. If nothing, I hope you have seen कि 25 साल की उम्र में शुरू करके 40 साल में भी आप retire कर सकते हैं वेरी हेल्दी मैनर में। अगर आप सिर्फ एक लाख रुपए से शुरू करेंगे, पंद्रह हजार रुपए हर महीने डालेंगे और उसको हर साल पंद्रह परसेंट पे ग्रो करेंगे with a return generator of 15%, which over 15 years should be very, very easy to do. If you're able to do that, आपके पास at the end of 40 years 8 करोड़ रुपए होंगे, inflation-adjusted 6 करोड़ रुपए, जिसको अगर आप 4% पे भी हर साल ग्रो करेंगे, you will never need any more money in your life for anything else. You have successfully retired because of financial freedom.
I hope this was useful. कोई भी अगर इस पे सवाल हो, ये excel sheet मैंने पिन कर दिया है कमेंट में, तो प्लीज़ मुझसे पूछना ना भूलें। I wish you happy goal planning, I wish you happy investing. I genuinely wish कि आप 40 साल से पहले ही retire हो जाएं एंड प्लीज़ पैसे के पीछे ना भागते हुए अपने वक्त के पीछे भागें, because that's frankly the only thing that is most valuable in the world. बाकी हर एक चीज़ वापस आ सकती है, बीता हुआ वक्त नहीं। On that note, Ankur Warikoo signing off. Subscribe करना ना भूलें। हर हफ्ते मैं पर्सनल फाइनेंस, स्टार्टअप और करियर एंड एजुकेशन पे वीडियोस बनाता हूं, तो अगर आप सब्सक्राइब करेंगे आप नोटिफाइड होंगे जब भी एक नया वीडियो आएगा।